प्रदेश में लगातार बस हाथ से हो रहे हैं जिसको लेकर आज अंबाला ब्रेकिंग न्यूस पहुंचा है रियल्टी चेक करने और जो तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे वो आपको विचलित कर देंगी ये वो आटो है जिस आटो के अंदर इन छोटे छोटे स्कूल के बच्चों को इस तरह से ठूस कर लाया जा रहा था जैसे कि ये कोई बच्चे नहीं बलकि भेड बक्रिया हो हम आपको गिंती करवाएंगे कि इस एक आटो के अंदर किस तरीके से इन बच्चों के साथ इन बच्चों की जिंदगी के साथ खिलवार किया जा रहा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और चोदा यानि कि एक आटो में चोदा बच्चों को थूस थूस कर भरा गया इन बच्चों की जिंदगी से खिलवार किया जा रहा है, बार-बार सरकार ये दावे करती है कि उन्होंने ट्रांस्पोर्ट सिस्टम पर और खास तोर पे बच्चों के ट्रांस्पोर्ट सिस्टम के उपर नकेल कसी है हमारे साथ परमजीत सिंग बडोला है उनसे बातचीत करेंगे सर एक छोटे से आटो में 14 बच्चों को भेड़ बक्रियों की तरह ठूस ठूस कर लेकर जाया जा रहा है क्या कहेंगे आप आटो में इतने बच्चों को भरना बिलकुल असरक्षित है किसी टैम भी कोई भी बड़ी ट्वेजटी हो सकती है और इसके लिए हराना सरकार ने सरक्षित स्कूल वाहन पॉलिसी जारी की है उसके लिए हमारी और परशासन की ड्यूटी बनती है क्या हम उसको फॉलो करें और जो माबाप की ड्यूटी बनती है कि वो अपने बच्चों को देखें कि क्या वो अपने बच्चों को किसी सुरक्षित वाहन में भेज रहे हैं या नहीं लेकिन जिस तरीके से ये 14 बच्चों को एकठा भरा गया ऐसे ही अगर कोई हाथसा हो जाता है तो बड़ी दुरगटना क्योंकि जितना ठूस के बच्चे बड़े होंगे कलाप्स होगा और इसके अंजाम जो है वो बहुत बुरे होंगे पहले भी अंबाला में ऐसी कई दुरगटना हैं हुई एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं चौदा बच्चे एक साथ जो है वो भरे गए क्या कहेंगे और क्यों नहीं लोगों पर कारवाई होती क्यों इनके जो आटो हैं उनको इंपाउंड नहीं किया जाता है कारवाई परशासन द्वारा समय समय पर की जाती है लेकिन इस कारवाई के साथ साथ हमारे बच्चों के मांबाप का भी समाजिक दैतिव बनता है कि वो आपने बच्चों को उस वहिकल में बेजें जहां उनके बच्चा सुरक्षी स्कूल जाए बिल्कुल वाजिब सी बात है कि परशासन के साथ साथ सरकार के साथ साथ अभिभावकों की पेरेंट्स की भी जिम्मेवारी बनती है कि वह भी इस बात को बिल्कुल नजर अंदाज ना करें कि क्या उनके बच्चे जिस ट्रांस्पोर्ट वहिकल में उन बच्चों को भेज जा रहा है क्या वो उसमें सरक्षित भी है या नहीं क्योंकि जब भी कोई हाथसा होता है इसके बाद सरकार को परशाशन को दोशी माना जाता है लेकिन हम यही कहेंगे कि जो माबाप इन छोटे-छोटे मासूम बच्चों को इस आटो में पढ़ने के लिए स्कूल भेज रहे हैं वो भी उस परशासन से या सरकार से जैदा दोशी है जो इने इस तरीके से मौत के मूँ में जोंक रहे हैं आप जुड़े रहे हैं हमारे साथ अंबाला ब्रेकिंग नियूस पर और हम आपको ऐसी अपडेट्स देते रहेंगे हर्याना में हुए एक के बाद एक स्कूल बस हाथसों के बाद सरकार भले ही स्कूल कॉलेजों के लिए सड़क सुरक्षा नियूमों के पुक्ता इंतजाम लागू करने के लाख दावे कर रही हो लेकिन जमीनी हकिकत कुछ और ही है हर्याना के अंबाला में सरकार के इन सभी दावों को परखने के लिए अंबाला ब्रेकिंग न्यूस की टीम ने रियल्टी चेक किया इस reality check में सरकारी दावों की जो dirty picture हमारे कैमरे ने कैद की वो इन दावों की पोल खोलने के लिए काफी थी हमने मासूम स्कूली बच्चों की कई ऐसी तस्वीरें कैद की जिने भेड़ बकरियों की तरह आटों में ठूस ठूस कर भरा गया था ऐसा नहीं कि सरकार के दावों की ये dirty picture आटों तक ही सीमित थी बलकि इंजिनिरिंग कॉलेज की छात्राओं को कॉलेज से ला रही बसे भी अभी तक CCTV कैमरों महिला स्टाफ जैसी उन बड़ी कम्यों से जूज रही है जिनके पूरा होने के सरकार दावे ठोक रही है कैमरे में कैद सरकारी कोताही की इन तस्वीरों की गवाई भी कोई और नहीं दे रहा बलकि खुद वो लोग दे रहे हैं जो सरकार के आदेशों की धजिया उड़ा रहे हैं करेखिए जो सुषी कोई लूड़कों बढ़ाएं जिसके रखें आपको भी लगता हमारा ये दूसरी उसरी हाडी कराव होगी दूसके बच्चे अब क्यों बठाएंगा। तुर्पी जी सीची टीवी नहीं है जब कि सरकार दो है वह बार बार बोल रही है सीची टीवी होने चाहिए सर आले मनले के अंदरो अडरनी सान मनले के वह जिद्धा वैसे दे कहवाई अंशार सनी जो भी होई जिद्धा नहीं लग जन गई ऐसा नहीं कि रियल्टी चेक की इस डिर्टी पिचर से सिर्फ हम परशान हुए हों बलकि इन बसों और आटों में सफर कर रहे बच्चे और महिला स्टाफ भी अपनी सुरक्षा और व्यवस्था को लेकर चिंतित और परशान दिखाई दिये सर होने तो चाहिए क्योंकि अगर कोई भी बस हम चला रहे हैं तो अगर कहीं भी रास्ते में कोई प्राब्लम हो जाए तो कैमरे में तो कैप्चर होई सकती है लेकिन वो भी नहीं है और कोई सिर्फ ड्राइवर एंकल है और हम सारी गर्ल्स है और बोई है सर्फ होने तो चाहिए लेकर फेस्ट के रिगान कॉलेज को रहे हैं तो थोड़ा सोशनी है इस CCTV कैमरे तो पंपलस्ट्री हो चाहिए हमारी टीम द्वारा कियेगे इस रियल्टी चेक में राजे बाल अधिकार, एमम सरक्षन आयोक के सदसे और आठिये विभाग के पुलिस अधिकारी भी साथ थे इन अधिकारियों ने भी माना कि सरकार दिन परती दिन बढ़ रहे स्कूली बसों, वैनों और ट्रांसपोर्ट सिस्टम के हाथसों को रोकने में नकाम है अलबता उन्होंने ये जिरूर माना कि हमारे इस रियल्टी चेक में सरकारी दावे पूरी तरह फेल है जिने सुधारने में कम से कम वो तो कोई कोर कसर छोड़ने वाले नहीं इसमें माननिये उच्चनेयले के निर्देश अनुशार जो सुरक्षित स्कूल वान पॉलसी है उसके तहत इन स्कूलों के खिलाब जो कारवाई बनती है उसमें सक्ट से सक्ट कारवाई की जाएगी और लगातार इस तरह के अभियान हम चला के रखते हैं बीच में ओचक निर्ख्षित स्कूल में जाके भी करते हैं बसों की स्थिती को देखने के लिए और मानिये उपायुक्त महदया और अतिरिक्त उपायुक्त महदया लगातार इस चीज़ पे बहुत सतर्क वो संग्या अभियान रखते हैं अपना और हम लगातार हम ये इस तरह के अभियान चला ते रहे हैं आज जो हमने बसें चेक की हैं उसमें ज्यादा एक फस्टेट बोक्स की और एक एक बस में मैला अटेंडेंट की कमी जरूर पाया हम उसके एक बस में वो थी बाकी में CCTV वरकिंग में अटे जी और इसके लिए भी हम जो भी नियमनुसार कारवाई बनती है उनके खलाफ सक्थ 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 कारवाई करेंगे अब बक्षा नहीं जायगा किसी को भी सरकार और परश्याशन पूरी तरह से इसके लिए मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा कि स्कूल परशाशन और विशेश तोर पर मैं कहना चाहूंगा कि अभी भावक विशेश तोर पर इसके लिए जम्मेवार मानते हम लगातार स्कूल कॉलेजिस में जाके एक जागरू का भी आन चलाते हैं उसमें बार बार बच्चों पेरेंट्स को भी जागरू करने कोज़ करते हैं पर इसकी तर पर इक अभी आन सलाने की इसमें आउशकता है